Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं Class-10 का चैप्टर नंबर 12 का जो मानव संसाधन है जिसका नाम, और हम Part-2 करने जा रहे हैं। तो 32 क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं और 33 क्वेश्चन पर हम बात कर रहे हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम व अधिकतम साक्षरता प्रतिशत किस जिले में है? 2011 की जो जनगणना हुई थी उसमें राजस्थान में न्यूनतम और अधिकतम साक्षरता प्रतिशत किस जिले में है? तो यह आपका सबसे न्यूनतम तो थी जालौर में जो 54.9% था, और अधिकतम कोटा में पाई गई जिसमें 76.5% साक्षरता प्रतिशत देखा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में महिला व पुरुष साक्षरता कितने प्रतिशत है? महिला व पुरुष साक्षरता कितने प्रतिशत है? तो ये आपका पूरे राजस्थान के अंदर की बात करें तो महिला में 52.1% महिलाएँ साक्षर हैं, जबकि पुरुष उन्यासी पॉइंट दो प्रतिशत साक्षर हैं, यानी 52.1% महिलाएँ साक्षर हैं और पुरुष 79.2%। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक पुरुष साक्षरता प्रतिशत किस जिले में दर्ज की गई है? देखिए ये जो क्वेश्चंस हैं ये REET के हिसाब से थोड़े से हार्ड हैं, क्वेश्चन थोड़े से हल्के आते हैं REET में, लेकिन इस बार जो पेपर डिले पे डिले हो रहा है तो हो सकता है कि पेपर का थोड़ा स्टैंडर्ड हाई रखा जाए, तो इन डेटाज को आपको याद रखना चाहिए। 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक पुरुष साक्षरता प्रतिशत किस जिले में दर्ज किया गया है? तो किसमें किया गया है? झुंझुनू में 86.9%, जबकि न्यूनतम जो है वो प्रतापगढ़ में 69.5% था। पुरुष साक्षरता सर्वाधिक किस जिले में है? झुंझुनू में है, जो कि 86.9% था, और जबकि कम किसमें है? न्यूनतम प्रतापगढ़ में, जिसमें 69.5% यानी 69.5% दर्ज की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक स्त्री साक्षरता प्रतिशत किस जिले में दर्ज की गई है? सर्वाधिक जो स्त्री साक्षरता है वो किस जिले में दर्ज की गई है? तो आपका जो कोटा है उसमें ही 65.9% जो है सर्वाधिक स्त्री साक्षरता दर्ज की गई है, जबकि न्यूनतम जो है जालौर में जो केवल 38.5% महिलाएं जिसमें साक्षर कही गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या कितने प्रतिशत है? 2011 की जो जनगणना हुई थी उसमें अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या कितने प्रतिशत है? तो ये आपका 13.5% जनजाति, अनुसूचित जनजाति के लोग यहाँ पर निवास करते हैं। यहाँ राजस्थान की बात हम कर रहे हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जनगणना 2011 में राजस्थान में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति किस जिले में पाई गई? तो वो है आपके बांसवाड़ा में, जिसमें छिहत्तर पॉइंट चार प्रतिशत प्रतिशत के अगर आधार पर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा बांसवाड़ा में, और संख्या के आधार पर, पर देखा जाए तो उदयपुर में सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियाँ देखने को मिलती हैं। बांसवाड़ा में छिहत्तर पॉइंट चार प्रतिशत है, जबकि उदयपुर में पंद्रह लाख पच्चीस हजार दो सौ नवासी की संख्या में लोग यहाँ पर रहते हैं। तो ये आपको देखना होगा कि आपसे अनुसूचित जनजाति के बारे में पूछा जाए तो ये देखा जाए कि किस जिले में सर्वाधिक है, तो देखिए प्रतिशत के आधार पर तो बांसवाड़ा में है और संख्या के आधार पर उदयपुर में है, तो ये दोनों ही अलग अलग चीजें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम अनुसूचित जनजाति किस जिले में दर्ज की गई है? किस जिले में है न्यूनतम? तो यहाँ पर भी वही बातें हैं। अब प्रतिशत के आधार पर तो नागौर में है, जो 0.31 प्रतिशत मात्र अनुसूचित जनजाति के लोग निवास करते हैं, और दूसरी जगह बीकानेर है जिसमें संख्या के आधार पर सबसे कम अनुसूचित जनजाति के लोग निवास करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में अनुसूचित जाति की जनसंख्या कितने प्रतिशत है? अनुसूचित जनजाति के बारे में हमने बात की थी, अब हम बात कर रहे हैं अनुसूचित जाति के बारे में। तो राजस्थान में कितने प्रतिशत है अनुसूचित जनजाति, ओ सॉरी जाति, अनुसूचित जाति 17.8 प्रतिशत के लोग यहाँ पर निवास करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक अनुसूचित जाति किस जिले में दर्ज की गई है? तो किस जिले में है सर्वाधिक? वही बात है कि श्रीगंगानगर में प्रतिशत के आधार पर है, और अगर संख्या के आधार पर देखा जाए तो जयपुर में सर्वाधिक अनुसूचित जाति के लोग निवास करते हैं। श्रीगंगानगर में 36.6 प्रतिशत है और ये प्रतिशत के आधार पर सबसे ज्यादा है। उसी तरह जयपुर में संख्या के आधार पर देखा जाए तो सर्वाधिक जो अनुसूचित जाति के लोग हैं जयपुर में निवास करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम अनुसूचित जाति किस जिले में दर्ज की गई है? न्यूनतम अनुसूचित जाति किस जिले में है? तो वो आपके डूंगरपुर के अंदर है। इसमें प्रतिशत के आधार पर देखा जाए या संख्या के आधार पर, दोनों ही स्थिति में यहाँ पर अनुसूचित जाति की जो संभावना है वो सबसे कम है। तो यहाँ पे प्रतिशत और संख्या दोनों के आधार पर आंसर क्या होगा? डूंगरपुर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में शहरी जनसंख्या कितने प्रतिशत दर्ज की गई है? ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ग्राम्य निवास हमारा देश जो देश है वो एक एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री है और यहाँ पे जो ग्रामीण जो लोग हैं उनकी मात्रा वो कितनी संख्या में है और शहरी निवास कितने संख्या में है, कितना प्रतिशत में, ये काफ़ी मायने रखता है। तो इसी वजह से ये क्वेश्चन भी काफ़ी मायने रखता है कि जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में शहरी जनसंख्या कितने प्रतिशत दर्ज की गई है। देखिए तो इसका आंसर क्या है, four twenty four point nine percent. और अगर 100 में से 24.9 हटा दिया जाए तो बाकी क्या बचा, ग्रामीण परिवेश। तो ग्रामीण परिवेश में 75.1 परसेंट लोग रहते हैं, यानी ग्रामीण क्षेत्र में पिचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत लोग रहते हैं और शहरी क्षेत्र में 24.9 प्रतिशत रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक ग्रामीण प्रतिशत किस जिले का दर्ज किया गया है? सर्वाधिक जो ग्रामीण है वो किस जिले में है? तो हमारे राजस्थान के डूंगरपुर जिले में सबसे ज़्यादा निवास करने वाले ग्रामीण हैं, छियानवे पॉइंट छः प्रतिशत जो ग्राम में निवास करते हैं, और जो न्यूनतम है कोटा में वो उनतालीस पॉइंट सात परसेंट ही निवास करते हैं, यानी कोटा में ग्राम क्षेत्र बहुत कम है, वहाँ पर बहुत कम लोग निवास करते हैं, जबकि डूंगरपुर में ये क्षेत्र बहुत ज़्यादा है और यहाँ पर करीबन छियानवे पॉइंट छः प्रतिशत लोग किसमें, ग्रामों में निवास करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में एक लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगर कितने दर्ज किए गए? आपको पता है कि आपके राजस्थान में कितने जिले हैं और जब उनमें से आपके कैसे कितने जिले हैं जिनके अंदर एक लाख से भी अधिक जनसंख्या वाले नगर पाए जाते हैं, तो कौन से हैं ये? तीस नगर ऐसे हैं जहां पर एक लाख से भी अधिक जनसंख्या वाले नगर के तौर पर इनको दर्ज किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस समय में राजस्थान में ऋणात्मक वृद्धि दर्ज की गई थी? देखिए हमारी जनसंख्या दिन दुगनी रात चौगुनी बढ़ती जा रही है, निरंतर बढ़ती जा रही है, लेकिन एक समय ऐसा भी आया था जब ऋणात्मक वृद्धि दर यानी जो जिस स्पीड से लोग बढ़ रहे थे, जनसंख्या बढ़ रही थी, उसके बदले घट गई थी। और वो क्या कब हुआ था ऐसा? ऐसा हुआ था 1911 से 21 में, 1921 के बीच में हुआ था। और ये क्या है, ये जो काल था ये युद्ध के समय के आसपास का काल था, तो इस वजह से यहाँ पर ऋणात्मक वृद्धि दर्ज की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, सर्वाधिक वृद्धि दर राजस्थान में किस वर्ष की गई? सर्वाधिक जो वृद्धि दर थी जनसंख्या की वो राजस्थान में किस वर्ष दर्ज की गई है? तो ये आपकी 1981 में दर्ज की गई, जिसमें बत्तीस पॉइंट सत्तानवे प्रतिशत की जनसंख्या वृद्धि दर दर्ज की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, भारत में राजस्थान की जनसंख्या कितने प्रतिशत है? भारत में जो राजस्थान की जो टोटल जनसंख्या है, टोटल भारत की जो जनसंख्या है उसमें कितना प्रतिशत योगदान केवल राजस्थान की जनसंख्या है? तो वो आपका 5.66 परसेंट है, यानी 5.66 प्रतिशत जनसंख्या केवल राजस्थान की है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में धर्म के आधार पर सर्वाधिक जनसंख्या वाला धर्म है।
जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में धर्म के आधार पर अगर देखा जाए तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला धर्म कौन सा है? तो हम जानते हैं इसका आंसर है हिंदू, ये है 88.49 परसेंट, जबकि मुस्लिम लोग 9 प्रतिशत हैं और सिख लोग 1.27 प्रतिशत यहाँ पर निवास करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में कितनी जन्म दर की गई है? कितनी जन्म दर दर्ज की गई है? तो कितनी जन्म दर रही है राजस्थान में? 24.1 प्रति हजार दर्ज की गई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में कितनी मृत्यु दर दर्ज की गई है? जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में कितनी मृत्यु दर दर्ज की गई है? तो मृत्यु दर कितनी है? छह व्यक्ति प्रति हजार मृत्यु दर के तौर पर दर्ज की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में कितनी शिशु मृत्यु दर्ज की गई है? कितनी शिशु मृत्यु दर दर्ज की गई है? तो कितनी की गई है? अड़तीस शिशु प्रति हजार, यानी अगर हजार बच्चे जन्मते हैं तो उसमें से अड़तीस बच्चे कालकलवित हो जाते हैं, यानी मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। तो इसकी दर क्या हुई? अड़तीस बच्चे प्रति हजार जन्मे बच्चे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में कितनी जीवन प्रत्याशा दर्ज की गई है? That's a very important question, याद रखिएगा। जीवन प्रत्याशा क्या है? सामान्य औसत व्यक्ति के द्वारा निकाले गए जीवन की आयु। तो जीवन प्रत्याशा कितनी है हमारे हिंदुस्तान राजस्थान की? तो वो है अड़सठ पॉइंट तीन प्रतिशत वर्ष, अड़सठ पॉइंट तीन वर्ष तक एक औसतन जीवन प्रत्याशा है हमारे लोगों की। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में कौन सी दर, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा। राजस्थान में कौन सी दर जनसंख्या वृद्धि दर, लिंगानुपात दर, जनघनत्व दर, कुल साक्षरता की दर, पुरुष साक्षरता की दर या स्त्री साक्षरता की दर, इनमें से ऐसी कौन सी दर है जो राष्ट्रीय औसत से अधिक दर्ज की गई है? मतलब ऐसी कौन सी चीज़ है? देखिए हमारे यहाँ पर लिंगानुपात बढ़ता है तो मतलब लड़कियों की संख्या बढ़ेगी, तो ये भी पॉजिटिव है। जनघनत्व बढ़ेगा तो ये थोड़ा सा नेगेटिव है क्योंकि जमीन निश्चित है और जनघनत्व औसत से ज़्यादा हो जाता है तो ये गलत होगा। साक्षरता बढ़ना भी अच्छी बात है, पुरुष साक्षरता भी अच्छी बात है, स्त्री साक्षरता भी अच्छी बात है, लेकिन हमारे यहाँ पर क्या बढ़ रही है? जनसंख्या बढ़ रही है, जो कि इतना उचित नहीं है क्योंकि ये हमारे लिए ज़्यादा होता जा रहा है। तो जनसंख्या वृद्धि दर ही एक ऐसी मात्र दर है जो राष्ट्रीय औसत से, यानी पूरे भारत की अगर औसतन अगर वृद्धि दर निकाली जाए तो उसमें सबसे जो औसत जो दर है उससे भी ज़्यादा राजस्थान में जनसंख्या वृद्धि दर है। और बाकी चीज़ों का अगर औसत निकाला जाए, जैसे भारत का लिंगानुपात क्या है, तो उस औसत से हमेशा राजस्थान का नीचे रहा है, जनघनत्व भी नीचे रहा है, कुल साक्षरता भी नीचे रही है, पुरुष साक्षरता की दर भी नीचे रही है और स्त्री साक्षरता की दर भी नीचे रही है। केवल जनसंख्या वृद्धि दर ही राष्ट्रीय औसत जो वृद्धि दर है उससे ऊपर रही है।
तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा जनसंख्या वृद्धि दर। ठीक है, तो बच्चों इसी के साथ आपका चैप्टर होता है समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, जिसमें ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के बारे में हम पढ़ेंगे और वो होगा आपका टेंथ का लास्ट geography का चैप्टर। और ये क्वेश्चंस सामान्यतः तौर पे देखा जाएगा तो इसमें काफ़ी डेटा आपकी बुक से मैच नहीं करेंगे क्योंकि वो एक्चुअल में मिसप्रिंटेड हैं, तो आप उससे परेशान मत होइएगा, गफलत में मत आइएगा, उनको अच्छे से याद करिएगा। और ये बात भी ध्यान रखिएगा कि आपसे एक शब्द भी टेंथ क्लास के अलावा नहीं बताया गया है, तो इस चीज़ से परेशान मत होइए कि हमें इतना डीप जा रहे हैं। हम बिल्कुल डीप नहीं जा रहे हैं, हम केवल और केवल टेंथ पढ़ रहे हैं, टेंथ से एक शब्द फालतू नहीं लिया गया है। तो बिना टेंशन के आप इनको याद करिए और अच्छे नंबर लाइए। बेस्ट ऑफ लक बच्चों, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।